हैलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त मनु यादव आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो भाई पीछे आप देख सकते हो अपनी new launched Honda Shine 100 and उसके जस्ट बगल में खड़ी हुई है अपनी स्प्लेंडर प्लस XTEC. तो अब आज इस वीडियो में हम दोनों ही बाइक के DITAILED COMPARISON के बारे में बात करने वाले हैं कि कौन सी बाइक में आपको ज़्यादा कुछ फीचर्स मिल जाते हैं, कौन सी बाइक सेगमेंट बेस्ट अभी रहने वाली है, बिकॉज होंडा ने अभी फर्स्ट टाइम अपनी 100 सीसी बाइक को लॉन्च किया है, जो कि मार्केट में पहले से पॉपुलर स्प्लेंडर प्लस XTEC की काफ़ी कॉम्पिटिशन देने वाली बाइक शायद हो सकती है। तो आज इस वीडियो में आप लोगों को पता चल जाएगा कि भाई इस बाइक के अंदर क्या कुछ ऐसे खास चीज़ें दी गई दी गई है जो अपने को splendor xtec में नहीं मिलती है, या फिर splendor xtec में क्या कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अभी भी shine 100 में भाई मिसिंग रखी गई है। दोनों ही बाइक का प्राइस सेगमेंट अलग है, लेकिन भाई दोनों ही बाइक का जो सीसी सेगमेंट है वो बिल्कुल सेम है एंड काफ़ी कुछ सिमिलर है बाइक्स के अंदर, काफ़ी कुछ चेंज भी है बाइक्स के अंदर। तो भाई तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आप लोगों को कौन सी बाइक खरीदनी चाहिए अगर आप डेली पर्पज़ के लिए बाइक परचेज करने का प्लान कर रहे हो या फिर किसी और पर्पज़ के लिए बाइक परचेज करने का प्लान कर रहे हो, तो कौन सी बाइक आप लोगों के लिए बेस्ट होने वाली है। तो चलिए करते हैं अपनी वीडियो को शुरू।
तो भाई सबसे पहले बाइक्स के फ्रंट लुक से अगर हम बात करें तो दोनों ही बाइक के फ्रंट में अगर आप देखोगे तो दोनों ही बाइक के अंदर अपने को भाई हेलोजन headlight मिलने वाली है, हेलोजन ही इंडिकेटर मिलने वाले हैं। लेकिन एक चीज़ का खास डिफरेंस आप लोगों को दिख रहा होगा कि भाई इस बाइक के अंदर यहाँ पे एक छोटा सा एल ई डी डी आर एल दिया गया है जो कि अपने को HONDA Shine 100 के अंदर नहीं मिलता है। एंड एक थोड़ी सी अजीब चीज़ मुझे ये लग रही है कि इसके अंदर जो इंडिकेटर कवर है ये भाई अभी भी वही सेम ऑरेंज कलर वाला दिया गया है जो कि अपनी splendor xtec में ट्रांसपेरेंट मिल जाता है। हालांकि जो बल्ब दिए गए हैं वो ऑरेंज कलर के ही हैं एंड इंडिकेटर साइन भाई वही होता है, लेकिन ये ट्रांसपेरेंट थोड़े ज़्यादा बेटर लग रहे हैं इस ऑरेंज वाले के comparison में। उसके अलावा सामने की बात करें तो भाई सस्पेंशन दोनों के सेम हैं, एवरेज से सस्पेंशन है। इनकी क्वालिटी में बहुत ही ज़्यादा बेटर भी नहीं कहना चाहूँगा एंड बहुत ही ज़्यादा ख़राब भी नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन दोनों बाइक के जो सस्पेंशन है सस्पेंशन की क्वालिटी काफ़ी सही है। उसके अलावा अगर फ्रंट में बात करें तो भाई shine 100 के अंदर अपने को 17 इंच का अलॉय मिलता है, वहीं splendor xtec के अंदर 18 इंच का अलॉय मिल जाता है। उसके अलावा एक खास चीज़ का चेंजमेंट ये भी है दोनों बाइक के अंदर कि भाई अपने को shine 100 के अंदर ट्यूब वाले टायर मिलते हैं, वहीं अपने को splendor xtec के अंदर ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। तो एक काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट splendor xtec अपनी तरफ लेके जाते हैं कि भाई ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, यहाँ पे अपने को भाई ट्यूबलेस टायर नहीं मिलते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें तो भाई साइन जो अपनी splendor xtec है, splendor xtec के अंदर अपने को प्रॉपर डिजिटल मीटर मिल जाता है, जिसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे दिए गए हैं भाई। हर चीज़ का साइन मिल जाता है यहाँ पे अपने को, स्पीडोमीटर भी भाई डिजिटल मिल जाता है, ट्रिप ए ट्रिप बी का काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं। वहीं अगर हम shine 100 की बात करें तो shine 100 के अंदर अपने को भाई बिल्कुल बेसिक सा मीटर दिया गया है जो कि एक एनालॉग मीटर है। इसके अंदर भाई अपने को वो बाकी सारे फंक्शंस जो भी होने वाले हैं वो सब फंक्शंस अपने को भाई डेफिनेटली नहीं मिलने वाले हैं। ये भाई बिल्कुल बेसिक सा लुक अपने साथ लेके आता है। तो इस अंदर इस मामले में भी भाई जो अपनी splendor xtec है वो अपनी तरफ एक और प्लस पॉइंट लेके चली जाती है।
उसके अलावा स्विच वगैरह की बात करें तो यहाँ पे अपने को सेल्फ स्विच मिल जाता है, यहाँ पे आई थ्री एस का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे अपने को भाई हाई बीम लो बीम का ऑप्शन मिल जाता है, इंडिकेटर का ऑप्शन मिल जाता है, हॉर्न का ऑप्शन मिल जाता है। ये सब चीज़ें भाई अपने को जो अपनी shine 100 है, shine 100 के अंदर भी सारे स्विच मिल जाते हैं एंड लगभग इसकी जो क्वालिटी है, क्वालिटी भी लगभग सी सेम दी गई है। हालांकि यहाँ पे अपने को आई थ्री एस वाला ऑप्शन इस बाइक में देखने को नहीं मिलता है। अब बात करें टैंक के बारे में तो भाई टैंक का जो ये स्प्लेंडर वाला जो अपना लुक है, ये एक मस्कुलर सा लुक लेके आता है एंड ये दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा सही लगता है बाइक के हिसाब से। वहीं अगर हम shine 100 की बात करें तो, तो shine 100 का टैंक आप देख सकते हो भाई यहाँ पे जब हम इसके ऊपर बैठते हैं तो ये बिल्कुल सीट के लेवल में ही दिखता है एंड काफ़ी ज़्यादा मतलब छोटा सा बच्चा सा टैंक लगता है यार इसका। तो ये चीज़ यार मुझे इस बाइक के अंदर थोड़ी सी दिखने में ज़्यादा बेटर नहीं लगी है। हालांकि इसका भाई बाइक की परफॉर्मेंस वगैरह से कोई भी लेना देना नहीं है, लेकिन दिखने के मामले में ये चीज़ भाई मुझे पर्सनली पसंद नहीं आई है। उसके अलावा दोनों ही बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो भाई इंजन के अंदर कुछ ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है। shine 100 के अंदर अपने को थोड़ी सी कम POWER मिल जाती है splendor xtec के comparison में। splendor xtec में लगभग 7.8 या 7.9 bhp की POWER मिलती है, वहीं अपने को shine 100 के अंदर 7.2 bhp की POWER मिलती है। टॉर्क की बात करें तो भाई वही सेम टॉर्क मिलता है, 8.05 Nm टॉर्क मिलता है दोनों ही बाइक्स के अंदर। टॉर्क के मामले में कोई भी फ़र्क नहीं है। लेकिन भाई POWER फिगर की बात अगर हम करें तो जो दोनों ही बाइक की टॉप स्पीड है, टॉप स्पीड लगभग सेम है। टॉप स्पीड के अंदर आपको कोई भी फ़र्क नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन जो इनिशियल पिकअप है, इनिशियल पिकअप हमें shine 100 का ज़्यादा बेटर मिलने वाला है स्प्लेंडर प्लस xtec के comparison में। तो यहाँ पे भाई एक प्लस पॉइंट shine 100 अपनी तरफ लेके आ जाती है कि भाई जो इनिशियल पिकअप है वो ज़्यादा बेटर हमें इसका मिलने वाला है। उसके अलावा भाई इंजन स्मूथनेस की बात करें तो स्प्लेंडर प्लस xtec से ज़्यादा स्मूथ इंजन भी अपने को shine 100 के अंदर मिलने वाला है, जो होंडा की हमेशा से खास पहचान रही है कि होंडा का जो इंजन आता है वो ज़्यादा रिफाइंड मिलता है बाकी बाइक्स के comparison में। चाहे वो किसी भी सेगमेंट की बाइक ले लो आप, 100 सेगमेंट सीसी की ले लो, 125, 150, 200, भाई कोई भी सेगमेंट की बाइक ले लो, मोस्टली होंडा का जो इंजन आता है वो हमें ज़्यादा रिफाइन मिलता है जो अपनी कोई दूसरी बाइक आती है उसके comparison में। तो वही चीज़ यहाँ पे है भाई, splendor xtec का जो इंजन है वो थोड़ा सा कम रिफाइन मिलेगा भाई अपने को HONDA Shine 100 के comparison में। उसके अलावा भाई बाकी ज़्यादा कुछ खास चीज़ें बताने के लायक है नहीं। अब मेन चीज़ एक और आ जाती है, जैसा मैंने अपनी एक शॉर्ट वीडियो में पहले भी बताया था कि भाई टेल सेक्शन आप एक बार बाइक का देख सकते हो। ये टेल सेक्शन जब हम बाइक का देख रहे हैं तो यार ये थोड़ा बहुत अजीब सा फील करवा रहा है, मतलब यार जो बजाज सिटी हंड्रेड आती है उसके जैसा सा कुछ टेल लाइट का लुक दे दिया गया है। पीछे का जो लुक है यार बिल्कुल मतलब मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आया। बाकी बाइक का चलो ठीक है, लेकिन ये जो टेल सेक्शन है ये मुझे बाइक का बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। वहीं भाई स्प्लेंडर की बात करें तो स्प्लेंडर का लुक हमेशा से मार्केट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहा है एंड I think वो मार्केट में भाई आगे भी पॉपुलर रहने वाला है सौ सी सी सेगमेंट के अंदर।
तो यार ये वाला लुक भाई मुझे पर्सनली बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। अब बात करें बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो भाई स्प्लेंडर की बिल्ड क्वालिटी मोस्टली आप लोगों ने देख ली होगी, लेकिन मैं फिर भी आप लोगों को बता देता हूँ कि भाई यहाँ पे अपने को हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया गया है जो अपने सामने वाला मडगार्ड है। वहीं इसकी बात करें तो भाई इसका ये जो पार्ट है ये भाई काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल दिया गया है एंड काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल होने वाला है ये, बिकॉज इसकी क्वालिटी बहुत सही है। मतलब यार इसको देखो ऐसे दबाते हैं तो मतलब ये टूटता नहीं है, तो डेफिनेटली अगर ये किसी चीज़ से टच हो जाएगा, किसी जगह भाई थोड़ा मुड़ भी जाएगा तो ये ऐसे टूटने वाला नहीं है। वहीं अगर ऐसा कुछ सिचुएशन इस बाइक के साथ होती है तो ये डेफिनेटली बाइक क्रैक हो जाएगा। तो इस मामले में यार इसकी ये जो क्वालिटी है थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है, डेफिनेटली बेटर है। उसके अलावा भाई एक चीज़ के बारे में अभी मुझे पता चला है, बिकॉज मैंने SHINE100 को अभी थोड़ा बहुत चलाया है, लगभग 50-60 किलोमीटर चलाया है, तो इतने में यही चीज़ पता चली है कि यार मैं काफ़ी बार आप लोगों को बताता हूँ कि यार स्प्लेंडर में पहले के टाइम पे यहाँ पे बाइक क्रैक कर करके ही आवाज़ आने लग जाती थी, मतलब थोड़ी बाइक जब पुरानी होती थी तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करने लग जाता था। लेकिन अभी तक xtec में मुझे वो प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी। xtec को मैं 13,000 किलोमीटर चला चुका हूँ, लेकिन जो अपनी shine100 है इसको हमने 300 किलोमीटर चलाया है, लेकिन यहाँ से भाई काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करता है ये। किसी वीडियो में आप लोगों को मैं वो चीज़ क्लियरली दिखा भी दूंगा, जब मैं बाइक को चला रहा हूँ उस टाइम यहाँ से आवाज़ करेगा तो वो चीज़ मैं आपको दिखा दूंगा। तो यार हीरो ने इस चीज़ का सुधार किया है, लेकिन होंडा ने अपनी बाइक के अंदर यार ये चीज़ की कमी छोड़ दी है। यहाँ से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रही है। यहाँ से मैं एक बार टच करके दिखाता हूँ आपको, तो शायद आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा यहाँ से भाई वो चीज़ की आवाज़ जो काफ़ी ज़्यादा इरीटेट करती है चलाने वाले को, तो वो आवाज़ यहाँ से भाई निकल के आ रही है। तो इस मामले में भाई होंडा को थोड़ा ध्यान देना चाहिए था। उसके अलावा अगर हम बात करें ग्राफिक्स के बारे में, तो यार हीरो की बाइक्स के जो ग्राफिक्स हैं वो मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। मतलब यार काफ़ी परफेक्ट से ग्राफिक दिए गए हैं बाइक के अंदर। लेकिन जो अपनी HONDA Shine100 है इसके अंदर इतने बेसिक से ग्राफिक्स दिए गए हैं कि यार एक पुराने टाइम पे पैसन बाइक आती थी, बिल्कुल सेम ऐसे ग्राफिक्स दे दिए गए हैं जैसे वो पुराने टाइम 10 साल पहले जो पैसन आती थी उस तरीके के ग्राफिक्स लग रहे हैं। यार मुझे पर्सनली वैसे लग रहे हैं, आप लोगों को कैसे लग रहे हैं वो चीज़ मुझे कमेंट करके बता देना। लेकिन मुझे यार ये जो ग्राफिक्स इस बाइक में दिए गए हैं ये बहुत ही ओल्ड फैशन वाले लग रहे हैं। मतलब यार बहुत पुराने ज़माने में 10-15 साल पहले जब हीरो होंडा मतलब एक हुआ करती थी उस टाइम पे जो ग्राफिक्स आते थे यार उस तरीके के ग्राफिक्स मुझे इस बाइक के अंदर लग रहे हैं। उसके अलावा एक ये जो पार्ट है, ये वाला पार्ट आप देख सकते हो कितना ज़्यादा लूज है इस बाइक का। मोस्टली होंडा की बाइक्स में ऐसा होता नहीं है, लेकिन इस बाइक के अंदर है यार ये चीज़, ये आप देख सकते हो यहाँ से निकल भी गया है आई थिंक। तो यार इसकी क्वालिटी मुझे कहीं ठीक नहीं लगी है। वहीं अगर स्प्लेंडर प्लस xtec की बात करें इस वाले पार्ट की, तो ये वाला पार्ट स्प्लेंडर में भाई बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट दिया गया है, इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। हालांकि ये जो ये वाला पार्ट है स्प्लेंडर का, ये वाला, इसको थोड़ा कमज़ोर दिया गया है, आप एक बार देख सकते हो इसको। एंड ये जो टेल लाइट है, टेल लाइट भी भाई काफ़ी ज़्यादा लूज हो गई है इसकी। तो ये वाला जो पार्ट है ये होंडा में ठीक दिया गया है, लेकिन यार इसके अंदर ये वाला जो पार्ट है यार इसकी क्वालिटी मुझे पसंद नहीं आई है भाई बाइक की।
अब कर लेते हैं दोनों ही बाइक के भाई माइलेज के बारे में बात। तो MILEAGE TEST वीडियो दोनों ही बाइक की आपको अपने चैनल के ऊपर मिल जाएगी एंड अप्रोक्स दोनों बाइक का माइलेज लगभग सेम सा है। माइलेज के अंदर कुछ खास ज़्यादा डिफरेंस नहीं है कि भाई बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है, लगभग सेम सा माइलेज दोनों ही बाइक्स आपको देने वाली है। टॉप स्पीड की बात करें तो टॉप स्पीड भी दोनों बाइक बिल्कुल लगभग बराबर जाने वाली है, कुछ एक दो का फ़र्क हो सकता है टॉप स्पीड के मामले में, तो भाई इसमें कुछ ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं है। टॉप स्पीड भी सेम है, दोनों ही बाइक का माइलेज भी आप लोगों को सेम मिलने वाला है। अब कर लेते हैं बाइक की प्राइस के बारे में बात। तो भाई प्राइस के बारे में बात करें तो जो अपनी स्प्लेंडर प्लस XTEC है वो यार इस बाइक से लगभग सत्रह या अठारह हज़ार रुपये महंगी आपको मिलने वाली है। HONDA Shine 100 अपने को भाई ऑन रोड मिल जाएगी लगभग सेवेंटी फोर थाउजेंड के आसपास अपने को ऑन रोड मिल जाएगी। वहीं भाई अगर splendor xtec की बात करें तो नब्बे या इक्यानवे हज़ार के आसपास वो अपने को ऑन रोड मिलने वाली है। तो मतलब लगभग सत्रह अठारह हज़ार रुपये का भाई डेफिनेटली फ़र्क होने वाला है। और जो जो चीज़ें उस बाइक में एक्स्ट्रा दी गई है वो चीज़ मैंने आपको बता दी है। इस बाइक में कुछ बेस्ट पॉइंट है वो भी मैंने आपको बता दिए हैं। तो भाई ये चीज़ अब आप खुद डिसाइड करने वाले हो कि भाई आप लोगों को कौन सी बाइक परचेज़ करनी है। भाई मेरी तरफ से अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन की बात करें तो भाई ये है कि भाई लुक के मामले में मुझे स्प्लेंडर प्लस XTEC बहुत ही ज़्यादा बेटर लगती है इस वाली बाइक के comparison में। कंट्रोल्स वगैरह की बात करें तो कंट्रोल्स भी भाई मुझे स्प्लेंडर प्लस XTEC के ज़्यादा बेटर मिले हैं HONDA Shine के comparison में। वहीं अगर इंजन रिफाइनमेंट की बात करें तो भाई साइन का इंजन स्प्लेंडर प्लस XTEC से थोड़ा सा बेटर हमें मिलने वाला है। वहीं भाई ओवरऑल लुक्स वगैरह की बात करें तो भाई लुक्स आप सामने देख सकते हो, मैं एक बाइक को कुछ ज़्यादा बुरा नहीं कहना चाहूँगा, वो चीज़ आप भाई खुद डिसाइड कर सकते हो। जो भी बाइक के बारे में कुछ कुछ जो चेंजमेंट थे, कुछ कुछ जो सिमिलरिटी थी, वो सब चीज़ मैंने आप लोगों को बता दी है। तो भाई इन दोनों ही बाइक से रिलेटेड कोई और वीडियो आप लोगों को चाहिए तो वो चीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक कर लेना, अपने भाई के चैनल को subscribe जरूर कर लेना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.